नमच्कार दोस्तों आप दिखें रहें NDC News मैं हूँ आपके साथ अरचना कौशल जो आपके लिए लेकर आती है हर बार कुछ चटपड़ी और स्पेशल स्टोरी तो दोस्तों आज आपके लिए क्या है स्पेशल आईए देखते हैं लास्विगास में चल रहे Consumer Electronic Show CES 2019 में सेमसंग ने अपने 219 इंच के टीवी की ज़लक दिखाई है सेमसंग के इस विशालकाई टीवी में Micro LED पैनल डिस्पले है इसमें पहले कंपनी ने The Wall टीवी पेश किया था जो की 140 इंच का था खास बात ये है कि सेमसंग के इस टीवी में आपको Google और Amazon Alexa का स्पोर्ट मिलता है जिनकी मदद से आप बोल कर टीवी को कमांड दे सकते हैं साथ ही इसमें Smart Speakers का भी स्पोर्ट है वहीं पर सेमसंग ने Micro LED पैनल वाले एक 75 इंच के टीवी की भी ज़लक दिखाई है इस टीवी में 4K Resolution का भी स्पोर्ट है हाला कि कमपनी ने इन दोनों टीवी की कीमतों का खुलासा नहीं किया है इन दोनों टीवी को आप बोल कर ओफ और आउन कर सकते हैं इसके लावा आप वोईस कमांड के जरीए वॉल्यूम भी कंट्रोल कर सकते हैं सेमसंग ने 2019 इंच वाले टीवी को दा वॉल 2019 नाम दिया है बता दें कि CES 2019 में सोनी ने मास्टर सीरिस के तहट दो टीवी पेश की जिनमें Z9G8 के और साथ ही A9G4 के ओल शामिल है इनमें से A9G TV3 वेरियंट याने के 55 इंच, 55 इंच, 70 इंच में मिलेगा वही Z9G model को आप 85 इंच, 98 इंच के वेरियंट में खरीच सकते हैं दोनों टीवी के स्पेसिफिकेशन की बात करें तो दोनों में एक ही प्रोसेस X1 Ultimate का इस्तेमाल किया गया है जिसे लेकर सोनी का दावा है कि इस प्रोसेसर को खास कर आठ के स्पोर्ट के लिए तयार किया गया है बता दे कि Z9G सोनी का पहला ऐसा कंज्यूमर टीवी है जिसमें 8K स्पोर्ट भी आगया है दोस्तों अगर आपको हमारी स्टोरी पसंद आई तो हमारी स्टोरी को लाइक, शेर, कमेंट करना ना भूले और हमारे चैनल को करिए सब्सक्राइब